Hello guys, welcome to Ocean of Gyan. Guys, मैंने इसके पिछले वाली वीडियो में बताया था वेक्टर एनालिसिस के लेसन 14 में geometrical meaning of scalar triple product. अब आगे बढ़ते इसका एक Theorem है उसको जान लेते हैं और फिर इसके नेक्स्ट वीडियो में वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट पे चलेंगे। इसमें कह रहा है the necessary for their vector vector A, vector B and vector C to be coplanar is that their scalar triple product vanishes. मतलब बोल रहा है कि अगर वेक्टर ए बी सी अगर कोप्लेनर में हो तो क्या ये scalar triple product जो है वो वैनिश हो जाएगा। तो वही चीज़ इसमें प्रूव करना है। तो आइए देखते हैं इसको किस तरह से प्रूव कर सकते हैं। मैं जिस तरह से लिखूंगा आपको भी उसी तरह से लिखना है। सबसे पहले यहाँ पे नेसेसरी कंडीशन लगाएंगे और फिर उसके बाद सफिशिएंट कंडीशन लगा के देखेंगे। सबसे पहले नेसेसरी कंडीशन में क्या होगा वो देखते हैं। नेसेसरी कंडीशन लगाने के लिए या तो आप सिंपली यहाँ पे नेसेसरी कंडीशन लिख सकते हैं या नहीं तो इसका एक और होता है जो आप ब्रैकेट में इस तरह का आप सिंबल दे के भी लिख सकते हैं। ओके, जब हम नेसेसरी कंडीशन की बात कर रहे हैं मतलब कि हम यहाँ पे पहले इस टॉपिक पे लेके चलेंगे जो हमारे क्वेश्चन में बोल रहा है, उसके बाद हम फिर उसको कट करेंगे सफिशिएंट कंडीशन में। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या कर रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कि वेक्टर जो ए बी सी है वो कोप्लेनर है। तो यहाँ पर पहले मान लेते हैं कि ठीक है कि ए बी सी जो है वो एक कोप्लेनर है, तो क्या क्या पॉसिबल हो सकता है वो देखना है। Suppose vector A, vector B and vector C are coplanar vector. और अगर आप हमारे वीडियो को देखते हुए आ रहे हो तो मैं स्टार्टिंग से बताता आया हूँ एक एक चीज़ पॉइंट, क्योंकि मैं जो भी चीज़ बता रहा हूँ ना उसके पीछे जब तक मैं पी-, पहले बता नहीं देता उसके बाद फिर मैं आगे नहीं बढ़ता। मैं कोप्लेनर के बारे में बता चुका हूँ, कोप्लेनर किसे कहते हैं। कोप्लेनर वही जो एक ही तल में मौजूद हो, मतलब जो एक ही प्लेन में हो। ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, बस ये चीज़ थोड़ा सा पॉइंट ध्यान में रखना है और उसी तरह से हम इसको प्रूव करेंगे। तो यहाँ पे लिखना है सिंस, इसका मतलब कोप्लेनर का मतलब क्या हुआ कि वेक्टर ए बी सी जो है वो एक ही प्लेन में होगा। ये लिखने के बाद उसके बाद फिर नीचे लिखना है so it is quite impossible to construct a parallelepiped by these three vectors are coterminous edges. Means ये बोल रहा है कि जो पैरेललोपिपेड इसमें जो बनेगा उसका जो ईडेज होगा वो एक ही सीमा पे होगा। इसका मतलब यहाँ पे जो वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपिपेड हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। That is vector A B और सी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये हो गया नेसेसरी कंडीशन में। ओके, अब चलते हैं सफिशिएंट कंडीशन में। सफिशिएंट कंडीशन या तो हम लिख सकते हैं या फिर इसका सिर्फ सिंबल भी लिख सकते हैं। सिंबल देने के लिए इसको बस इस तरह से करना होगा। ओके, अब चलो यहाँ पे क्या लिए थे, नेसेसरी कंडीशन में हम यहाँ से ऊपर से नीचे की ओर आए थे। अब यहाँ पे सफिशिएंट कंडीशन में हम नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या लास्ट वाला क्या निकला था, ये चीज़ निकला था। तो हम यहाँ पे मान लेते हैं suppose vector A B C zero, तो इसका मतलब हो जाएगा volume of the parallelepiped whose concurrent edges is zero. जब यहाँ पे ईडेज इसका जीरो आ गया, यानी कि ये चीज इसका जो ये जो हम जो निकाले थे ना, यहाँ पे देख सकते हो आप मेरे इसके जस्ट पिछले वाले लेसन में आप जाओ तो वहाँ पे मैंने बताया था ये चीज।
मीन्स डिफिनेशन के अकॉर्डिंग ये चीज़ निकाले थे जो पैरेललोपिपेड में आया था, ये चीज़ आ गया था, तो ये ईडेज था जो कि ये एक वॉल्यूम ऑफ द पैरेललोपिपेड था। तो यहाँ पे जब बोल रहा है कि एडीज जो है वो ज़ीरो है, जो कि यहाँ पे हम नेसेसरी कंडीशन में लिए थे, ये चीज़ माने थे, तो यहाँ पे फिर लिखेंगे there is no there is no parallelepiped having E dash. किसका नहीं है, vector A, vector B and vector C का। और फिर हम जस्ट इसके ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे है कॉप्लेनर, ये चीज़ है यहाँ पे, तो उसको हम लिखेंगे, यहाँ पे नोट करेंगे
Vector, vector B and vector C are in one plane, that is vector A, vector B and vector C
are coplanar. बस ये चीज़ आपको इतना तक लिखना है। यहाँ पे एक चीज़ तो साफ हो गया कि अगर ये चीज़ मीन्स यहाँ पे अगर scalar triple product vector A B C जो है अगर ये ज़ीरो आता है तो वो जो है कॉप्लेनर में आएगा, मतलब ये कॉप्लेनर होगा। लेकिन अगर वही does not is equal to zero होगा तो ये नॉन कॉप्लेनर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे पहला चीज़ नोट कर लो, if vector A B C are coplanar then scalar triple product क्या होगा, ज़ीरो के बराबर होगा, एंड वाइस वर्सा। मीन्स इसका उल्टा अगर ये चीज़ नहीं होगा तो वो चीज़ नॉन कॉप्लेनर होगा। तो मीन्स यहाँ पे सेकंड भी लिख देते हैं, यहाँ पे जो वेक्टर ए बी सी है वो अगर ज़ीरो के बराबर नहीं हुआ तो वो एक नॉन कॉप्लेनर होगा। ठीक है, वाइस वर्सा मीन्स होता है इसका जस्ट उल्टा, अगर ये इसके बराबर होगा तो ये अगर does not is equal to zero होगा तो ये कॉप्लेनर का नॉन कॉप्लेनर हो जाएगा। वही चीज़ यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिखा है। ओके, तो गाइज आज के वीडियो में बस यहीं तक रहने देते हैं। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो गाइज इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट पे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उस वीडियो को मिस मत करना। Okay guys, love you all, bye bye, take care, thanks for watching.